समय बहुत बलवान है। समय आने पर आपको पता चल जाएगा सही क्या है और गलत क्या है। समय की हमेशा वैल्यू कीजिए क्योंकि वो लौट कर नहीं आता। ऐसे समय से जुड़ी बहुत सारी अनेकानेक कहावतें तो आपने कई बार सुनी होंगी। जब समय इतना इम्पोर्टेंट है तो हाथ में पहनने वाली घड़ी कैसे इम्पोर्टेंट नहीं हुई भला? वो भी उतनी ही इम्पोर्टेंट है। जैसे हम कहते हैं wrist watch analysis, this science is rising like anything. आप मेरे साथ सेशन बुक कर सकते हैं Instagram पर। मैं हूँ Rashmi Sinha, numerologist, vastu consultant and parent counsellor. और इस CONSULTATION में आपको मिलता है कुंडली analysis, mobile numerology, name numerology और wrist watch analysis फ्री। तो बिना देर के जल्दी से मुझे कमेंट करिए Instagram पे। वीडियोस को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना तो धर्म है भाई, और साथ ही एक कर्म भी है जो आपने शेयर करके अपने दोस्तों और जानने वालों को ये जानकारी देनी है। तो चलिए, यंत्र तंत्र मंत्र तो जानते होंगे आप, तो उनमें से जो हमारा यंत्र है वो हमारी घड़ी है। जैसे हमारा मोबाइल भी एक यंत्र है और MOBILE NUMEROLOGY पर तो मैंने बहुत सारे वीडियोस डाले हैं, ज़रूर आप उसका फ़ायदा उठा रहे होंगे। तो चलिए आज बात करेंगे wrist वॉच और वॉल clock से जुड़े 10 ऐसे facts जो ज़रूर और ज़रूर आपको रेजोनेट करेंगे। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या ये सब बातें आप भी महसूस करते हैं, और मेरे वीडियोस को अपना जो प्यार है वो अपने लाइक और शेयर से देते रहिएगा। तो चलिए एक एक करके सारे facts डिस्कस करते हैं। Let's start. Let's see the fact one about wrist watch. जब आप घड़ी हाथ में पहनते हैं, जिसको मैंने यंत्र बुलाया, वो तीन एनर्जीज को साथ लिए चलती है। साइंस तो जानते होंगे, बहुत सारे बच्चे यहाँ साइंस के हैं, जानकार हैं। Elastic energy, potential energy and kinetic energy you are wearing together. तो इस फैक्ट से अग्री करते हैं तो यस लिखिए। फैक्ट टू, रोलेक्स की वॉच देखी है कभी आपने? वो प्रीमियम वॉचेस की कैटेगरी में आती है ये कंपनी, और एक नंबर यूज़ करते हैं वो अपने वॉचेस पर। जल्दी से गूगल करके चेक कीजिए वो कौन सा नंबर है। चलिए मैं बता देती हूँ, वो नंबर है 28। This number is a money making number और ये मटेरियलिस्टिक नंबर है। तो रोलेक्स जब इस numerology को मान सकता है तो आप क्यों नहीं, क्योंकि वो अपने प्रीमियम कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए इस साइंस को यूज़ करता है। है ना इंटरेस्टिंग? फैक्ट नंबर 3, अगर आप बिजनेस करते हैं तो अपने डिवाइन टाइम को मैनिफेस्ट करने के लिए हमेशा प्रीमियम वॉच पहनिए। प्रीमियम वॉच उन्हें कहते हैं जो या तो गोल्ड प्लेटेड होती हैं या डायमंड इनबिल्ट होता है उनमें, और वो अक्सर महँगी होती हैं। जैसी घड़ी पहनेंगे वैसे लोगों के साथ आपकी उठक बैठक शुरू हो जाएगी। <laughs> सॉरी, उठना बैठना शुरू हो जाएगा। फैक्ट नंबर 4, अगर आप स्मार्ट वॉच लवर हैं तो आपने दो बातें ज़रूर नोटिस की होंगी। स्मार्ट वॉच स्क्वायर शेप की होती है और वो मोबाइल से कनेक्टेड होती है।
तो डेफिनेटली अगर आप इसे पहनेंगे तो आपका दिमाग डिजिटल हो जाएगा, यानी हर वक्त आप बिजी रहेंगे, मोबाइल पे क्या मैसेज आया, क्या इन्फॉर्मेशन I, and it will keep you always awake. तो स्मार्ट वॉच का इस्तेमाल स्मार्टली करिए, सिर्फ हेल्थ एंड फिटनेस के लिए। रेस्ट ऑफ द टाइम आप एनालॉग वॉच को ही प्रेफर करें। प्लीज़ और प्लीज़ इस टिप को ज़रूर follow करिएगा। फैक्ट नंबर फाइव, आप अपनी वॉच में नंबर ट्वेल्व को देखिए। एस्ट्रोलॉजी में नंबर ट्वेल्व हमारे लग्न का होता है, यानी हमारी पर्सनालिटी का होता है, और नंबर ट्वेल्व का प्रोमिनेंट होना घड़ी में बहुत ज़रूरी है। अगर नंबर ट्वेल्व है ही नहीं, कटा हुआ है या नॉट रिटन है, डैश है एंड ऑल, तो आपकी पर्सनालिटी पे हमेशा अंकुश लगता रहता है, यानी आप अपने आप को लेकर काफ़ी कॉन्शियस हो जाते हैं। इस टिप को follow ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट कीजिएगा कैसा लगा ये टिप आपको आज का। Fact sixth, six number fact क्या है? बिल्कुल, अगर आप हेल्थ को लेकर परेशान हैं और हमेशा इसके लिए आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, तो अपनी घड़ी में चेक कीजिए नंबर ट्वेल्व और नंबर नाइन मिसिंग तो नहीं है। अगर नंबर ट्वेल्व और नंबर नाइन को वाली घड़ी जिसमें अच्छे से वो नज़र आ रही हो या बड़े-बड़े नंबर्स में लिखी हो, तो हेल्थ काबू हो जाएगी आपकी। ये एक numerology का टिप था। और अगर आप कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, आप अपने बच्चे के लिए काफ़ी दिन से प्रयास कर रहे हैं बट वो पॉजिटिव नहीं हो रहा है, तो आपके रूम में लगी वॉच, जो वॉल clock है आपकी, उसमें आप नंबर ट्वेल्व और सिक्स को प्रोमिनेंट कीजिए, आपको जल्दी रिजल्ट्स मिलेंगे। श्रद्धा और विश्वास से इस टिप को follow कीजिएगा। वैसे तो मैं wrist watch analysis बता रही हूँ, लेकिन एक छोटा सा numerology टिप भी साथ में दे दिया आपको। <laughs> फैक्ट नंबर सेवन, आपको पता है स्क्वायर शेप की वॉच सबसे ज़्यादा किसको सूट करती है? जिनका बर्थ नंबर फोर हो। अब बर्थ नंबर फोर कैसे चेक करते हैं, वो कोई numerology का वीडियो मेरा देख लीजिएगा। या फिर उनका जो डेस्टिनी नंबर है वो फोर हो तो भी चलेगा, क्योंकि वो काफ़ी डिसिप्लिन, प्रैक्टिकल और लॉजिकल लोग होते हैं। और अगर आप ब्लैक वॉच लवर हैं तो ये वॉच भी सिर्फ और सिर्फ आठ नंबर वालों को सूट करती है। यानी अगर आपका बर्थ नंबर एट है, एट, सेवनटीन या ट्वेंटी सिक्स, या फिर आपकी डेस्टिनी जो है वो शनि पर आती है, तो भी ये, ये जो घड़ी है वो आपको अच्छे रिजल्ट्स देती है। बाकी सभी लोगों को हमेशा इन दोनों वॉचेस को नहीं पहनना चाहिए, सो इट्स प्रोहिबिटेड। follow ज़रूर करिएगा इस बात को। फैक्ट नंबर एट, अगर आप अपने घर पर वॉल clock लगाते हैं तो वो जो नंबर्स वाले tick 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 digital watch होते हैं ना, वो मत लगाइए। प्रॉपर जो घड़ी होती है, ठीक है, राउंड शेप की हो, स्क्वायर शेप की हो, जो भी आपको पसंद है। वैसे बहुत अच्छी घड़ी की अगर शेप आप मुझसे पूछेंगे तो वो पेंटागन है, ठीक है। पेंटागन वॉचेस जल्दी मिलती नहीं है, but they are very good.
इसका कारण क्या है मैं वो आपको कभी और बताऊंगी। तो आप जो वॉल clock यूज़ कर रहे हैं वो वो आप डिजिटल वाली मत करें, नॉर्मल जो वॉच होती है पुरानी ज़माने वाली वो यूज़ करें। और उसमें नंबर जो दिखने चाहिए वो हैं तीन, छः, नौ और बारह। ये चार डिजिट्स ज़रूर दिखने चाहिए। इनका मिसिंग होना आपके घर में इन प्लैनेट्स की एनर्जी को कम करता है और घर के एच आर सी एम यानी हेल्थ, करियर, रिलेशनशिप या मनी को डिस्टर्बेंस देता है। Follow this tip and message me back. Fact number nine, कितने ऐसे लोग या बच्चे होते हैं जो अपने बेड साइड पर घड़ी लगाते हैं ताकि समय पर उठ पाएँ और एजुकेशन को, पढ़ने को ज़्यादा टाइम दे सकें। यहाँ तक कि अगर इससे भी संतोष ना मिले तो कभी-कभी तो अपने तकिए के नीचे ही घड़ी लेके सोते हैं वो। आपको पता है इट्स वेरी वेरी अनहेल्दी, क्योंकि अगर आप घड़ी के साथ सो रहे हैं तो आप समय के साथ सो रहे हैं और आप सोने को समय नहीं दे रहे, आप समय को सोना दे रहे हैं, उल्टा हो जाएगा। Please do not do this, इससे आपकी हेल्थ पर बहुत बुरा असर पड़ेगा। भले ही आप अपने काम ज़रूरत से ज़्यादा कर लें, लेकिन आपने उसको at the cost of health किया है। तो घड़ी को कभी भी बेड साइड मत लगाएं और ना ही तकिए के नीचे लेकर सोया करें। follow कीजिए जल्दी से ये वाला टिप। फैक्ट नंबर टेन और आज का ये लास्ट टिप है। जब भी आप अपने घर में या अपने ऑफिस में कोई clock लगा रहे हैं तो वॉल पर लगा रहे हैं तो उसे हमेशा नॉर्थ या ईस्ट वाली वॉल पे लगाइए। बहुत सारे घरों में या मैंने ऑफिसेस में उसे साउथ की वॉल पे देखा है, जो कि बहुत गलत रिजल्ट्स देती है। आपके समय को यम की दिशा मिल जाती है। इसलिए हमेशा जो प्रिफर्ड direction है वो है नॉर्थ या फिर ईस्ट। इसी वॉल पर उसका इस्तेमाल करें और देखिए इसके बहुत ही मैजिकल रिजल्ट्स। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो जल्दी से जल्दी इसे बहुत सारे लोगों तक भेज कर मेरी इस मेहनत को सार्थक करें। और अपनी CONSULTATION के लिए मैं फिर एक बार बता रही हूँ, आप मुझे INSTAGRAM पर बुक कर सकते हैं अपना सेशन, और आप मेरे WEBSITE को भी विजिट करते हैं जो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही। राधे राधे, धन्यवाद।